अरबाब के साथ फड्डा हो गया है, कंपनी सैलरी नहीं दे रही, अरबाब छुट्टी नहीं दे रहा, कैंसिल नहीं कर रहा वीज़ा, मसला मसाइल मेरे लिए बनाया हुआ है। कैसे मैं कंप्लेन कर सकता हूँ? कैसे एक एम्प्लॉय एक एम्प्लॉय जो काम करता है एक एम्प्लॉयर के पास, वो कैसे ऑफिशियल गवर्नमेंट की वेबसाइट और एप्लीकेशंस को यूज़ करके अपने एम्प्लॉयर कंपनी के ऊपर एक रजिस्टर्ड लीगल कंप्लेन ओपन कर सकता है, ताकि जो भी मसला मसाइल आप दोनों के बीच में चल रहे हैं वो हल किए जा सकें या ख़त्म किए जा सकें। ये पूरी वीडियो लाजमी देखिएगा, आपके लिए ऑन डेस्कटॉप स्क्रीन एक एक ऑप्शन के साथ बता रहा हूँ कैसे आप अपने एम्प्लॉयर के ऊपर कंप्लेंट रजिस्टर कर सकते हैं। बहुत से एम्प्लॉयर्स को ये वीडियो पसंद तो नहीं आएगी, बट मैं एम्प्लॉयज़ जैसे UAE पूरे वो कहते हैं ना एम्प्लॉयज़ को एक Labour Department बना के हेल्प आउट कर रहा है, तो why not we. आपको एक एक ऑप्शन एक एक चीज़ समझाई जाएगी ताकि आप अपने राइट को जानिए और यहाँ पे आके ईमानदारी के साथ काम कीजिए। ये वीडियो शेयर करना आपकी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी है। Watch the video, like definitely, अपने राइट को जानिए।
सबसे पहले आपने अपना ब्राउज़र ओपन करना है और ऊपर जाके आपने एंटर करना है गूगल डॉट कॉम। तो आपके सामने गूगल ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपने सर्च बार में लिखना है मोहरे। ये लिख के आप एंटर करेंगे तो आपके सामने मोहरे की वेबसाइट का लिंक पहले नंबर पे आ जाएगा। इसको आप ओपन करेंगे तो आपके पास ये मोहरे की ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो जाएगी। इधर आप ऊपर देखेंगे सर्विसेज में, सर्विसेज में आप जाएंगे सर्विसेज डायरेक्टरी में। अब आपके पास ये देखें ये पेज ओपन हो गया, ठीक है। यहाँ से आपने जाना है, आप यहाँ पे सर्च करेंगे सर्विसेज फॉर एम्प्लॉय, इसको आप क्लिक करेंगे तो आपके पास ये सामने एक ओपन हो जाएगा। तो इधर आपने नीचे जाना है, पेज सेकंड पेज पे आप चले जाएं, रजिस्टर लेबर कंप्लेंट्स एम्प्लॉय, मतलब अगर आप एक एम्प्लॉय हैं और आपको लेबर में कोई complaint डालना चाह रहे हैं तो आपने ये वाली ऑप्शन चूज़ करना है। यहाँ से आप क्लिक करेंगे व्यू डिटेल्स पे। व्यू डिटेल्स पे आप क्लिक करेंगे तो आपके पास ये न्यू पेज ओपन हो जाएगा। ये सारी इसकी इंफॉर्मेशन है। यहाँ से आपने चले जाना है स्टार्ट सर्विसेज में। एक ये नया पेज ओपन हो गया। यहाँ से आपसे ये वेरिफिकेशन मांगेगा। यहाँ पे आपने अपना नाम लिखना है, यहाँ पे आपने अपना मोबाइल नंबर लिखना है और जब आप मोबाइल पे इस, इस नंबर एंटर करेंगे तो आपने सेंड ओटीपी करना है। आपके मोबाइल पे कोड आएगा, वो कोड आपने इस एरिया में यहाँ पे एंटर करना है और इसको आपने वेरीफाई ओटीपी कर देना है। आपने अपना जब सेंड ओटीपी किया है, अब आपके मोबाइल पे जो ओटीपी रिसीव हुआ है वो आपने यहाँ पे एंटर करना है।
उसके बाद आपने क्लिक करना है वेरीफाई ओटीपी पे। आपका ओटीपी वेरीफाइड हो चुका है। इसके बाद आपने, क्योंकि आप एम्प्लॉई हैं तो आपने एम्प्लॉई पे क्लिक करना है, तो आपके पास ये नेक्स्ट पेज खुल जाएगा जी। उसके बाद आप, आपके पास ये अगला पेज ओपन हो जाएगा। इधर आपके पास तीन ऑप्शन है। यहाँ तो आप अपना लेबर कार्ड नंबर डाल सकते हैं यहाँ पे, यहाँ आप अपना पासपोर्ट नंबर और उसके साथ नेशनैलिटी डाल सकते हैं, नहीं तो आप अपना नाम, अपना जेंडर, नेशनैलिटी और अपनी डेट ऑफ बर्थ वो आप यहाँ पे एंटर कर सकते हैं। नीचे ये और लिखा हुआ है, ये भी और लिखा हुआ है, मतलब इन तीनों में से कोई भी एक ऑप्शन आप चूज़ कर सकते हैं। उसके बाद आपने जब इन्फॉर्मेशन एंटर कर दी है, उसके बाद आपने यहाँ पे क्लिक करना है सर्च। सर्च पे क्लिक करेंगे तो आपके पास ये एक पेज ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें आपकी सारी इन्फॉर्मेशन आ रही होगी। तो आपने कंपनीज़ के अंदर इस पे एक पे क्लिक कर देना है, आपने कंपनीज़ में चले जाना है। आपके पास अब एक नया पेज खुल जाएगा। इसमें आपने अभी तक जितनी भी कंपनीज़ में काम किया है, कंपनी कोड, उनका नाम, इंग्लिश में उनका नाम, कब आपने स्टार्टिंग की, कब आपने ख़त्म किया वहाँ से, जो भी है वो आपके सामने इन्फॉर्मेशन आ जाएगी। अब आप यहाँ से अपनी कंपनी चूज़ कर सकते हैं। उस जिस कंपनी जो आप जहाँ पे करंट काम कर रहे हैं, उस कम जिसके ख़िलाफ़ आपने कंप्लेन करनी है, आपने उसके सामने ये ऐड कंप्लेन लिखा आ रहा होगा, आपने उसके ऊपर ऐसे क्लिक कर देना है। अब ये कि ये अगला पेज ओपन हो गया। इसमें लेफ़्ट साइड पे आपकी इंफॉर्मेशन आ रही है, आपका labour card number, card expiry, passport number, आपका स्टेटस और ये सारी आपकी जो इन्फॉर्मेशन है। राइट हैंड साइड पे आपकी कंपनी की इन्फॉर्मेशन आ रही है, जिस कंपनी में आप करंटली काम करें, और एम्प्लॉयर स्टेटस भी उनका आ रहा है, उनका नंबर, उनकी सारी इन्फॉर्मेशन आ रही है। ये आप नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपके पास ये लेफ़्ट साइड पे आपके पास आ जाएगा। आपने यहाँ पे अपना नंबर एंटर करना है, अपना ईमेल आईडी एंटर करना है, वर्क प्लेस एंटर करना है, अकोमोडेशन एंटर करनी है, आपकी क्या जॉब है, काफ़ी चीज़ें यहाँ पे ऑटोमेटिकली आ जाएंगी। तो उसके बाद आपने नीचे अपनी कंप्लेन, रिटन कंप्लेन यहाँ पे लिखनी है, ठीक है। और उसके बाद आप ये नीचे देखेंगे कंप्लेन टाइप, कंप्लेन टाइप में आप अपनी कंप्लेन टाइप जोन सी भी आप उसको सेलेक्ट करें, क्लेम टाइप, उसके बाद सारी आपके पास इंफॉर्मेशन आ जाएगी। जो भी आपका इशू है आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं, उसको सेलेक्ट कर सकते हैं और यहाँ से आपने रजिस्टर कंप्लेन पे आपने क्लिक कर देना, तो आपकी कंप्लेन रजिस्टर हो जाएगी। और इसका दो हफ्ते का टाइम होता है, दो हफ्ते के अंदर आपको इसका बारे में जो भी अपडेट होगी वो आपको इसी पेज पे आप आके, मतलब इसी वेबसाइट पे लॉगिन करके आप अपनी कंप्लेन वापस चेक कर सकते हैं। अभी मैं रजिस्टर कंप्लेन नहीं करूँगा क्योंकि ये मेरे और बाप को चली जाएगी, तो बस यहाँ यहाँ तक आपको समझाने के लिए था। तो आई होप आपको इससे हेल्प हुई होगी। Thank you.